तो दोस्तों इंतज़ार हुआ ख़त्म। जितने भी लोगों ने NTPC का एग्ज़ाम दिया था उनके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि भैया आपका रिजल्ट आने वाला है और ऑफिशियल नोटिस आ चुका है, जो कि आपको साइड में स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। उसमें क्लियर लिखा हुआ है कि भैया आपका जो फर्स्ट स्टेज का जो एग्ज़ाम था उसका जो रिजल्ट है वो 15 जनवरी को आएगा 2022 में, 2022 में। उसी के साथ नीचे वाली लाइन में लिखा हुआ है कि आपका जो सेकंड स्टेज का जो एग्ज़ाम होगा वो होगा आपका 14 से 18 फरवरी के बीच। लेकिन अगर कोविड लग जाता है तो ये कोविड की अगर समस्या आ जाती है, लॉकडाउन लग जाता है तो थोड़ा आगे भी बढ़ सकता है। लेकिन आपसे रिक्वेस्ट रहेगा दोस्तों कि आप अपनी प्रिपेयर जो है, मतलब अपनी जो तैयारी है वो शुरू कर दें। बहुत सारे स्टूडेंट के माइंड में ये भी कन्फ्यूजन है कि सर मेरा आएगा कि नहीं आएगा, आएगा कि नहीं आएगा नंबर, स्टेज फर्स्ट क्लियर होगा या नहीं होगा। तो मैंने काफ़ी वीडियो यूट्यूब पर देखे, सबका अलग-अलग थोड़ा सा एक्सपेक्टेड है कि कट ऑफ कितना रहेगा, कि किसी ने कुछ और बताया, किसी ने कुछ और बताया। तो मैं आपको सिंपल से वे में बता दे रहा हूँ कि आपका जो कट ऑफ रहेगा कैटेगरी वाइज बता रहा हूँ मैं आपको कि जनरल का जो रहेगा वो रहेगा 65 से 70, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा, ये मेरी गारंटी, इससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं रहेगा। उसके बाद बात आ जाती है ओबीसी, वो रहेगा आपका 60 से 65, और उससे थोड़ा कम आ जाए हम एससी पर तो 55 से 60 के बीच में अगर आपके सही हैं, आंसर की पहले ही आ चुकी थी और अब तो आंसर की अब आप देख भी नहीं सकते क्योंकि एक ही बार आंसर की को टाइम होता है 2 या 3 दिन का, आप उसी टाइम में आंसर की को देख सकते हैं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, अब अपनी तैयारी कीजिए, मैंने आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ बता दिया, प्लस उससे नीचे थोड़ा एसटी के पास आए, एससी से थोड़ा नीचे आए तो जो भी है, जो आंखों से थोड़े से वैसे होते हैं उनके लिए भी जो होता है, तो वैसे तो रेलवे ऐसा कोई सिस्टम नहीं है कि आंखों में कमी है तो आपको जॉब दे दे, पहली बात तो ये है। तो आप अपनी तैयारी कर दीजिए शुरू, और ऐसा मत सोचिए कि मेरा नंबर नहीं आएगा। दूसरी बात, अलग-अलग जोन में अलग-अलग वैकेंसियाँ थी, किसी में कम थी किसी में ज़्यादा थी, तो अगर आपके 50 के आसपास भी हैं तो आप तब भी तैयारी शुरू कर दें, क्योंकि कोई पता नहीं है भैया कितने नंबर पर आपका जो है क्लियर हो जाए फर्स्ट। दूसरी बात, पहले वैकेंसियाँ कम थी NTPC की, अब इस बार वैकेंसियाँ ज़्यादा भी हैं, ये भी बहुत अच्छी बात है। तो यहाँ पर कट ऑफ लगभग लगभग कम सा ही रहेगा पहले से, जो पहले था उससे थोड़ा सा कम रहेगा, या फिर अगर बच्चों ने ज़्यादा एग्जाम दिए तो लगभग उतना ही रहेगा, ज़्यादा तो नहीं जाएगा। ये तो मानना है कि ज़्यादा फर्स्ट का कट ऑफ नहीं जाएगा। तो अपनी तैयारी शुरू करते हैं, प्लस मैथ की तैयारी हम आपको कराएंगे, एक से एक बेहतरीन क्लासेस आपके लिए ले आएंगे जिसमें शुरुआत से आपको बताया जाएगा। हम 2 या 3 दिन में क्लासेस स्टार्ट कर देंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट रहेगा कि हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे हम NTPC का जो आपको मैथ कराएं वो आपका क्लियर हो जाए। बाकी सब जीएस आप कहीं से भी जिस कोचिंग से पढ़ रहे हैं या फिर यूट्यूब से पढ़ रहे हैं तो अपनी तैयारी जीएस वगैरह की करते रहिएगा।
हम आपको मैथ और प्लस रीजनिंग दोनों ही कराएंगे। जिसमें बच्चों को समस्या रहती है कि मैथ हो गया, रीजनिंग रह गया, और जीएस की जो जिम्मेदारी है वो आपके पास रहेगी। प्लस आपसे रिक्वेस्ट है, तैयारी शुरू कर दीजिए। अगर आपको अच्छे मार्क्स से टेस्ट को क्वालिफाई करना है, अपना नंबर लाना है, जॉब लगानी है, ये मौका है। इसके बाद रेलवे में पाँच साल तक आपको मौका मिलने वाला नहीं है। तो आपसे रिक्वेस्ट है, हम्बल रिक्वेस्ट है, तैयारी शुरू कर दीजिए। आज से ही लग जाइए, ये मत सोचिए कि कल से तैयारी करूँगा या परसों से तैयारी करूँगा। आज से अपनी तैयारी में लग जाइए, क्योंकि भैया रिजल्ट आ चुका है और रिजल्ट आने के बाद अगर कोविड नहीं लगता है तो फरवरी में तो एग्जाम होगा, तो दिसंबर पूरा पड़ा है अभी आपके पास, उसके बाद जनवरी, तो मतलब ढाई महीने के आसपास आपके पास है। इस ढाई महीने में तो आप, मैं बता रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट तैयारी कर सकते हैं, हंड्रेड के हंड्रेड क्वेश्चन सही कर सकते हैं सी बी टी टू में, ठीक है। तो थैंक यू, आपने मेरा ये वीडियो देखा। आपसे इतना ही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेहनत कीजिए, अपनी जॉब लगाइए, अपने माँ बाप को खुश रखिए, एंड थैंक यू.